नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। तो उत्तर प्रदेश पुलिस री एग्जाम में जो आपके पेपर अभी तक हुए हैं 23, 24, 25, इनकी पेपर को एनालिसिस करने पर यह आया है कि वेन डायग्राम का क्वेश्चन हर शिफ्ट में कम से कम दो क्वेश्चंस आपके पूछे जा रहे हैं। वो भी एक वेन डायग्राम तो आपका आसान वाला होता है और एक स्टेटमेंट बेस्ड वाला जिसको आप बोल सकते हो सेट थ्योरी वाला, उस प्रकार का प्रश्न आ रहा है जो बच्चों को करने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है और बहुत ही आसान होता है। मैं बस वेन डायग्राम मेथड से ही आपको बताऊंगा, बहुत सारे फॉर्मूले आपको मैं नहीं याद कराऊंगा कि हाँ फॉर्मूलों से भी हो जाता है और जनरल आप ऐसे भी सोचोगे तभी भी हो जाता है। तो एक बार जल्दी से हम इन प्रश्नों को देख लेते हैं कि अगर इस प्रकार के प्रश्न आएंगे तो आपको कैसे सॉल्व करना है, क्योंकि ट्रेंड यही है कि इसमें बदलाव नहीं हो रहे हैं प्रश्न में, ऐसे ही प्रश्न आपके पूछे जा रहे हैं। तो जैसे ये प्रश्न आपका एक पूछा गया था और ऐसे ही पूछा जाएगा, इस प्रकार के प्रश्न पैटर्न यही रहेगा, ध्यान दीजिएगा। जैसे इसको अगर आप चाहो तो सिंपल तरीके से भी आसानी से बोला, 40 विद्यार्थियों की एक कक्षा में 20 ने केवल जीव विज्ञान चुना, 15 ने गणित चुना, परंतु जीव विज्ञान नहीं। यह दिया गया है कि प्रत्येक विद्यार्थी ने या तो गणित या जीव विज्ञान या दोनों को चुना है। उन विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात कीजिए जिन्होंने गणित और जीव विज्ञान दोनों को चुना है। तो ध्यान रखिएगा, दो चीजें हैं यहां पर, एक आपका गणित है और दूसरा आपका क्या है, जीव विज्ञान है। ठीक है, एक आपका क्या है, जीव विज्ञान है। तो यहां पर अगर हम बात करें तो ये आपका जीव विज्ञान हो गया, ध्यान देना, ये आपके जितने रहेंगे उसके अकॉर्डिंग ये जीव विज्ञान हो गया। अब बोला है यहां पर कि केवल कक्षा में 20 केवल बोला है, तो 20 केवल की बात करेगा ना, तो केवल अगर किसी की बात करता है तो ये सब, ये वाला जो पार्ट होगा ये केवल का होगा, ये केवल गणित का होगा, ये ध्यान रखिएगा। गणित कितने लोगों ने लिखा लिया है ये आपका इसके लिए होता है केवल, यहां पर ये ध्यान रखिएगा, ये केवल आपके गणित के लिए होता है। उसके बाद से यहां पर आपसे क्या बोला है, यहां पर ये वाला जो पार्ट होगा इतना ही, इधर वाला साइड में इतना, ये जो वाला पार्ट होगा ये आपका केवल जो होगा वो जीव विज्ञान वाला होगा। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ये जीव विज्ञान वाला होगा, यहां पर केवल जीव विज्ञान अगर आपसे कहे तो। और दोनों को, दोनों ये होता है, दोनों अगर आप बात करें तो यहां पर दोनों के लिए ये आपका दिखाया जाता है। तो दोनों का ही पूछा है आपसे, मान के चलो इसको हम एक्स मान लेते हैं क्योंकि दोनों कितने लोग पढ़ने वाले हैं, और केवल आपसे बोला है कि केवल गणित पढ़ने वाले चाहे केवल आपके क्या पढ़ने वाले, यहां पर बोला 20 लोग ने केवल जीव विज्ञान पढ़ा, मतलब 20 लोगों ने जीव विज्ञान पढ़ा है केवल, तो इतना पार्ट, पूरा सर्किल नहीं, पूरा सर्किल तो 20 प्लस एक्स हो जाएगा। अगर पूरा सर्किल की बात करेंगे तो जीव विज्ञान पढ़ने वाले 20 प्लस एक्स होंगे। अब गणित की अगर बात किया जाए तो गणित में 15 लोग केवल गणित पढ़ते हैं, केवल अगर बात करें तो ओवरऑल आपसे बोला है 40 छात्र हैं, तो 40 छात्र हैं, 15 प्लस एक्स प्लस 20 इक्वल to 40 करोगे, 20 10 30 5 35 प्लस एक्स यहां बराबर 40, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, x की वैल्यू हो जाएगी 40 माइनस 35, मतलब x की वैल्यू हो जाएगी 5। तो ये 5 आपके जो आए ना, ये 5 दोनों पढ़ने वाले लोग आए, क्या आए, 5 ऐसे लोग जो दोनों पढ़ेंगे, तो इस x की वैल्यू क्या आ जाएगी, 5 हो जाएगी। ये ध्यान रखिएगा, 5 लोग ऐसे होंगे जो दोनों पढ़ेंगे। अगर मैं आपसे कहूं कि केवल ना बोलूं, मैं आपसे कहूं कि जीव विज्ञान पढ़ने वाले कितने लोग हैं, आपसे कहा जाए जीव विज्ञान पढ़ने वाले कितने लोग हैं टोटल, अगर टोटल हम कहें टोटल जीव विज्ञान पढ़ने वाले कितने लोग हैं, तो 20 ये और 5 ये, तब ना 20 प्लस 5, जो 5 और हैं जो दोनों पढ़ते हैं, बायो गणित भी पढ़ते हैं, तो 20 5 25 हो जाएगा। ऐसे टोटल मैथ पढ़ने वाले कितने हो जाएंगे, तो टोटल मैथ पढ़ने वाले 15 प्लस 5 20 हो जाएंगे। अगर इस प्रकार से क्वेश्चन पूछ देता है तो आप ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब यह क्वेश्चन में ये वाला दिया था, 15 और 20 दिया था और ये x पता करना था, तो ऐसे को आप ऐसे करना है, ये ध्यान रखिएगा। अब अगला जैसे यहां पर बोला गया, इस वाले प्रश्न में क्या है, ऐसा प्रश्न है, देखो 200 छात्र में सर्वेक्षण के आधार पर 140 छात्र को कोल्ड ड्रिंक पसंद है, 120 छात्र को मिल्कशेक पसंद है, 80 छात्रों को दोनों पसंद है। कितने छात्रों को कम से कम एक पेय पसंद है? कम से कम एक मतलब 1 2 3 है, 3 पेय पसंद, 3। अगर यहां पर कितने पदार्थ की बात की जा रही है, एक आपका कोल्ड ड्रिंक है और एक आपका मिल्क शेक है, दो ही चीज है ना, तो आप कोल्ड ड्रिंक और मिल्क शेक बना लो ऐसे, ये आपका कोल्ड ड्रिंक हो गया, ये आपका मिल्क शेक हो गया, ठीक है, ये आपका क्या हो गया, मिल्क शेक हो गया। अब कहा क्या है बच्चों, बच्चों कहा है यहां पर कि 200 छात्रों का सर्वेक्षण हो रहा है, 140 छात्र को कोल्ड ड्रिंक पसंद है, मतलब ये पूरा सर्किल जो होगा, ये पूरा सर्किल कोल्ड ड्रिंक वाला 140 का हो। अगर हम मिल्क शेक की बात करें तो ये पूरा 120 लोगों को मिल्क शेक होगा, ये पूरा। अब दोनों कितने लोगों को पसंद है वो दिया है, 80 छात्रों को दोनों पसंद है, तो 80 यहां भर दो, ये दोनों वाला होता है।
अब अगर इसमें क्वेश्चन पूछता कि केवल कोल्ड ड्रिंक वाले कितने होंगे, केवल कोल्ड ड्रिंक वाले अगर मान लो क्वेश्चन पूछ देता तो आप कैसे करोगे? ये वाला पार्ट अगर आपको निकालना है, ये इतना केवल वाले कौन से होंगे, केवल वाले सिर्फ इतना होते हैं, ये वाला शेडेड एरिया। तो इसको निकालने के लिए आप 140 में से 80 माइनस करते तो कितना हो जाएगा, 8 6 14, मतलब 60 हो जाएगा। और ऐसे ही आपसे सिर्फ पूछता कि केवल मिल्क शेक वाले कितने होंगे, तो केवल मिल्क शेक वालों का आप क्या बताओगे? अगर मान लो, अगर क्वेश्चन देखो, क्योंकि क्वेश्चन आपके इसी पैटर्न पे पूछ रहा है, तो केवल मिल्क शेक वाले 120 माइनस 80 मतलब 40 लोग केवल मिल्क शेक वाले हो जाएंगे। ठीक है, 40 केवल मिल्क शेक वाले हो जाएंगे, ध्यान रखिएगा, इसकी वैल्यू ये होगी 40। पूरा ओवरऑल तो 40 प्लस 80, 8 4 12 120 होगा। अब आपसे क्या बोला, कितने छात्र को कम से कम एक पेय पसंद है, तो कम से कम एक पसंद मतलब केवल मिल्क शेक पीने वाले, यहां पर कह सकते हो केवल कोल्ड ड्रिंक पीने वाले प्लस केवल मिल्क शेक पीने वाले, है ना, मिल्क शेक पीने वाले प्लस दोनों पीने वाले, दोनों पीने वाले, है ना, दोनों पीने वाले। जब आपसे बोलता है ना कम से कम एक, तो एक से कम नहीं होना चाहिए। एक पे पीने वाले, केवल एक पीने वाले, अगर हम बात करें केवल कोल्ड ड्रिंक पीने वाले, केवल मिल्क शेक पीने वाले और दोनों पीने वाले, इनको जोड़ दो तो आपका इसका आंसर आ जाएगा। तो 60 प्लस 40 प्लस कितना 80, 180 इसका सही जवाब हो जाएगा। ऐसे प्रश्न को आपको ऐसे करना है, जब भी लिख दे केवल कम से कम लिखे तो ये, अगर आपसे किसी भी प्रश्न पूछता कि केवल एक पदार्थ पीने वाले कितने लोग हैं, केवल है ना एक, है ना एक यहां पर एक ड्रिंक्स पीने वाले, एक ड्रिंक्स पीने वाले कितने लोग हैं, पीने वाले कितने लोग हैं, ये आपसे पूछ दे तो केवल एक ड्रिंक्स पीने वाले, तो कोल्ड ड्रिंक कितने लोग केवल पी रहे हैं, 60 लोग पी रहे हैं, और मिल्क शेक कितने लोग, 40 पी रहे हैं। तो आपको सिर्फ केवल एक ड्रिंक्स पीने वालों की संख्या बतानी है, तो यहां पर आप 100 आंसर दोगे। ठीक है, और जब कम से कम एक हो जाता है तो एक और दो दोनों को बताना पड़ता है, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ जाते, अगले प्रश्न पे आते हैं। ये सेट थ्योरी का क्वेश्चन है। बेसिकली इसको आपसे क्या बोला गया है कि यदि ए और बी दे समुच्चय इस प्रकार है कि ए के तत्वों की संख्या 20 है, और बी के तत्वों की संख्या 18 है, ए और बी दोनों में तत्वों की संख्या 10 है। अच्छा, अगर हम बात करें यहां पर कि दो आपके सेट हैं, एक सेट ये है, एक सेट ये है। ए में तत्वों की संख्या बोला है 20 है, बी में तत्वों की संख्या जो बोला है आपका कितना है, 18 है। टोटल तत्वों की संख्या इसमें 18, इसमें 20। अब आपसे बोल रहा है कि ए और बी दोनों तत्वों की संख्या 10 है, बीच वाला 10 है, तो भाई केवल एक कितना होगा, केवल ए, इसको बोला जाता है सेट थ्योरी में ए माइनस बी, मतलब बी जो ना रहे, तो ये जो 10 पार्ट है वो बी का हिस्सा है ना, तो हम ए में से क्या करेंगे, बेसिकली यहां पर इस वाले पार्ट को हटा देते हैं, तो यहां 20 में से 10 जाएगा तो 10 बचेगा। क्या हो जाएगा, 20 में से 10 माइनस करोगे तो 10 आपका ये बचेगा। अब यहां जैसे 18 है तो ये पूरा पोर्शन 18 है, तो 18 में से हम 10 माइनस कर देंगे तो यहां 8 बचेगा। तो आपसे पूछा है A union B, A union B का मतलब होता है कि आप ये पूरा ये वाला केवल ए, केवल ए प्लस केवल बी प्लस दोनों ए इंटरसेक्शन बी इसको बोला जाता है सेट थ्योरी में, ए इंटरसेक्शन बी कहा जाता है। इसकी नंबर कितने, तो इसके नंबर कितने हैं 10, इसके नंबर कितने हैं 8, इसके नंबर कितने ए इंटरसेक्शन बी के 10, तो 10 10 20 8 28, टोटल 28 इसका आंसर हो जाएगा। ये भी एग्जाम में पूछा गया है, ये ध्यान रखिएगा। ए यूनियन बी होता है, ये होता है ए यूनियन बी, इसको बोला जाता है, इसी को ए यूनियन बी बोला जाता है। 10 10 8 जोड़ लोगे तो 28, इसी को ए यूनियन बी बोला जाता है। अगले पे आते हैं, फॉर्मूला इसका अलग होता है, वो चीजें मैं नहीं बता रहा हूं, केवल वाला मैंने बताया है। वैसे होता है जब ए यूनियन बी आपको निकालना होता है, इसी में एक फॉर्मूला होता है। हम ए यूनियन बी का फॉर्मूला जब लगाते हैं तो number of A element plus number of B element minus A element intersection B, इसके नंबर। तो यहां पर भी जब फॉर्मूला पे रख दोगे तो यहां आपका कितना दिया था, टोटल 20 दिया था, ये आपका 18 दिया था, माइनस 10 दिया था, तो 20 और 18 कितने हो जाएंगे, 38 माइनस 10 28 हो जाएंगे। तो ये डायरेक्ट फॉर्मूले पे आपको आ जाता है। तो ये फॉर्मूला अलग है, ये मैंने अलग बताया, आपको समझा के बताया, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिए कि यूनियन का मतलब होता क्या है बेसिकली, नहीं तो अभी तुम लोग दुनिया भर का कमेंटबाजी करने लगोगे। यहाँ 200 छात्रों में एक समूह में 120 छात्र गणित पढ़ते हैं, 85 छात्र विज्ञान पढ़ते हैं। यदि 50 छात्र गणित और विज्ञान दोनों पढ़ते हैं तो केवल गणित पढ़ने वालों छात्रों की संख्या कितनी होगी? अब सेम क्वेश्चन है, उसी प्रकार से दो चीजें हैं यहां पर, ध्यान देना, कितनी है? दो, एक गणित है और एक विज्ञान है, ठीक है। एक आपका क्या है? गणित है, और दूसरा आपका क्या है? विज्ञान है। अब आपसे बोला है कि 120 छात्र गणित पढ़ते हैं और यहां पर 85 छात्र आपके क्या पढ़ते हैं? विज्ञान पढ़ते हैं। यदि 50 छात्र दोनों पढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा, अगर 50 छात्र आपके दोनों पढ़ेंगे तो आपसे पूछ रहा है केवल गणित पढ़ने वाले कितने होंगे, तो 120 में से 50 माइनस करो, यहां पर जो आएगा वो 120 माइनस 50 आएगा। आप डायरेक्ट भी कर सकते हो। आपसे बोला कि केवल गणित पढ़ने वाले छात्र कितने होंगे, तो आपके टोटल गणित पढ़ने वाले 120 हैं और दोनों पढ़ने वाले 50 हैं, तो सीधे 120 में से 50 माइनस कर दो, आपका आंसर आ जाएगा केवल गणित वाला। आप ऐसे भी कर सकते हो, ये डायरेक्ट मेथड 120 में से 50। अगर केवल विज्ञान आपसे पूछ दे तो केवल विज्ञान वाला आपका क्या हो जाएगा, आप जितना विज्ञान वाला टोटल कितना है 85 माइनस 50 कर दो, यहां पर 85 माइनस 50 कर दोगे 5, 8 में से 5 जाएगा 3, 35 आपका केवल। और यहां पर आपका 7 5 12 70 आ जाएगा यहां पर, तो 70 आपका क्या हो जाएगा, केवल गणित पढ़ने वाले, ठीक है, केवल गणित पढ़ने वाले। केवल आपका अगर पूछ दे विज्ञान पढ़ने वाले 35, आपसे पूछ दे कम से कम एक सब्जेक्ट पढ़ने वाले, तो कम से कम में ये भी जोड़ोगे, ये भी जोड़ोगे, ये भी जोड़ोगे, कम से कम एक सब्जेक्ट पढ़ने वाले का क्या हो जाएगा, 70 प्लस 50 प्लस 35 हो जाएगा, ठीक है। ये कम से कम एक सब्जेक्ट, कम से कम एक सब्जेक्ट पढ़ने वालों की संख्या हो, ठीक है। या आइदर कर दे, आइदर सब्जेक्ट आपसे बोल दे आइदर सब्जेक्ट, तभी भी बात दोनों का बराबर है, कम से कम एक सब्जेक्ट और आइदर सब्जेक्ट, तो भी दोनों का आंसर यही रहेगा। तो इस शब्दों पे जरूर ध्यान रखिएगा, शब्दों का खेल होता है। अगले पे आते हैं, ठीक है, जल्दी से। अब यहां पर क्या बोला, एक कंपनी में 150 कर्मचारी जावा जानते, 130 कर्मचारी पाइथन जानते हैं। यदि 60 कर्मचारी जावा और पाइथन दोनों जानते हैं तो कितने कर्मचारी जावा या पाइथन में से किसी एक को जानते हैं, आइदर। तो जब आइदर का केस आ जाता है तो बात वही होती है। यहां पर आपका अगर हम बात करें तो ये जावा का हो गया 150, ये आपका पाइथन का हो गया, पाइथन का हो गया 130, दोनों जानने वाले 60 हैं। तो यहां अगर हम बात करें 9 6 15, 90 लोग केवल जावा जानेंगे, है ना। और यहां पर 1 7 6 13, 70 लोग केवल पाइथन जानेंगे। तो आपसे क्या बोला, क्योंकि ये माइनस करोगे 130 माइनस 60 ये होगा और ये 150 माइनस 60 होगा, है ना, तो ये चीज आएगा। अब आपसे बोला या तो जावा या तो पाइथन, तो जावा या तो पाइथन मतलब 90 प्लस 60 प्लस 70, ये पूरा मिला के 9 6 15, 15 और 7, 7 5 12, मतलब 220 आपका इसका आंसर आएगा। ये ध्यान रखिएगा, इसका 220 आएगा। डायरेक्ट भी इसको कर सकते हो, ए यूनियन बी बराबर क्या होता है, आप 150 प्लस 130 माइनस दोनों के बीच वाला माइनस कर दो, तो यहां पर 280 माइनस 60 कर दोगे तभी भी 220 आ जाएगा। ये वाला फॉर्मूला जो मैंने बताया उससे भी आ जाएगा और ऐसे भी आ जाएगा। तो एक ही चीज को याद रखो बस। अगला यहां पर देखो, इधर और या कम से कम एक सब्जेक्ट या इधर सब्जेक्ट, ये दोनों का सेम चीज होती है। 80 छात्रों की एक कक्षा में 45 छात्र फुटबॉल खेलते हैं, 35 छात्र बास्केटबॉल खेलते हैं। यदि 20 छात्र दोनों खेल खेलते हैं तो कितने छात्र ना तो फुटबॉल और ना ही बास्केटबॉल खेलेंगे। अब ये ध्यान रखना, 80 छात्रों की एक कक्षा है, है ना। अब इसमें क्या बोला गया है कि एक आपका यहां क्या है, बास्केटबॉल, बास्केटबॉल हो गया, और दूसरा आपका क्या है यहां पर फुटबॉल, ठीक है। तो 45 छात्र फुटबॉल खेलते हैं, यहां टोटल 45 है, और 35 छात्र बास्केटबॉल खेलते हैं, और 20 लोग दोनों खेलते हैं। तो अगर 20 में से 35 में से 20 घटाओगे तो 5 यहां हो जाएगा, 15 यहां हो जाएगा। तो 35 माइनस 20 मतलब केवल बास्केटबॉल वाले 15 हो जाएंगे, केवल फुटबॉल वाले 45 माइनस 20 कर लो, 5 यहां, 5 में से 2 जाएगा 3, ठीक है, 4 में से 2 जाएगा 2, 25 यहां, ठीक है, 25 यहां। तो ये भैया 15 25 20 हो गया। अब आपसे पूछा है कितने छात्र ना तो फुटबॉल और ना ही बास्केटबॉल खेलते हैं, तो आप पहले इन सबको जोड़ लो ना, कितने ऐसे छात्र हैं, ये तो सब खेलने वाले हैं। 25 प्लस 20 प्लस 15 जोड़ लो, 20 20 40 45 प्लस 15 5, यहां हो गया 10 और 4 1 5 1 6, 60 लोग तो आपके इंगेज है ना इसमें, 60 लोग तो आपके खेल ही रहे हैं। टोटल कितना है अगर हम बात करें तो टोटल हमारे पास टोटल स्टूडेंट जो हैं वो 80 है, जिसमें से 60 लोग खेल रहे हैं, तो बाकी जो बचे 80 माइनस 60, 20 लोग कोई गेम नहीं खेलेगा, है ना, 20 लोग कोई गेम नहीं खेलेंगे, ए आंसर हो जाएगा। तो ऐसे आपको करना है, फटाफट देखते जाओ। इस वाले को देखो, अब यहां पर बोला है, अभी इसमें 3 वेरिएबल वाला भी आएगा। 130 छात्रों ने जिन्होंने परीक्षा दी, 52 छात्र कन्नड़ में फेल हुए, 72 छात्र गणित में फेल हुए, 34 छात्र कन्नड़ और गणित दोनों में फेल हो गए। तो भैया दोनों में फेल होने वालों की संख्या है यहां 34 हो गया। गणित तो कुल कितने छात्र पास हुए, तो पहले टोटल फेल वाला निकाल लो, टोटल फेल वाले कितने हुए, दोनों में फेल की संख्या 34 है। 130 छात्र जिन्होंने परीक्षा दी है, 52 छात्र कन्नड़ में फेल हुए। ये आपका मान लो कन्नड़ वाला है और ये आपका जो है वो मैथमेटिक्स वाला है, मैथ्स वाला 72 छात्र इसमें है।
ठीक है, अगर हम बात करें 34, 72 में से आपका अगर हम 34 को माइनस करें तो 8 4 9 9 12 हो गया, यहां 6 में से 3 जाएगा 38, 38 छात्र केवल मैथ में फेल हुए। अगर 52 में से हम 34 को माइनस कर दें तो 8 4 12, यहां ध्यान रखिएगा, और ये आपका कितना हो जाएगा, 4 में से 3 जाएगा, 18 छात्र आपके किस में फेल हुए, 18 छात्र केवल कन्नड़ में फेल हुए। तो अगर हम बात करें सभी फेल हुए अभ्यर्थियों की संख्या पर, तो यहां आप 8 4 12, 12 और 8 20, 2 हो गया, सबको जोड़ लो, मतलब 18 प्लस 34 प्लस 38, ये सभी फेल कैंडिडेट है ना, इनको जोड़ोगे 8 4 12, 12 8 20, 3 3 6 1 7, 7 के बाद 8 1 9, 90 लोग आपके फेल हो गए हैं, 90 कैंडिडेट फेल हैं। टोटल आपके स्टूडेंट की बात करें टोटल 130 है, 90 लोग फेल हो गए हैं, ये फेल वाले संख्या है, तो जो बचेगा वो पास होंगे। 9 4 13 मतलब 40 स्टूडेंट ऐसे होंगे जो आपके क्या होंगे, पास होंगे। तो आप कहोगे पास वालों की संख्या, तो कुल कितने छात्र पास हुए, तो 40 स्टूडेंट आपके पास हुए। अगला है 60 छात्रों की एक कक्षा में 45 छात्रों को संगीत पसंद, 50 को नृत्य पसंद, 5 छात्रों को ना तो संगीत और ना ही नृत्य पसंद है। तो कक्षा में कितने छात्रों को संगीत और नृत्य दोनों पसंद है? तो यहां ध्यान रखिएगा, एक आपका संगीत का है, है ना, एक संगीत का है और एक आपका किसका है, नाचना डांस का है, नृत्य का। नृत्य वाले 50 लोग हैं और संगीत वाले 45 लोग हैं, टोटल 60 की बात की गई है। बोला 5 छात्रों को ना तो संगीत पसंद है और ना ही नृत्य, मतलब ये डेटा जो दिया गया है वो 60 का ना देके कितने का दिया गया है, इसको सेट में ऐसे दर्शाते हैं 55 का दिया, क्योंकि इसमें 60 में से 5 लोग को कुछ नहीं पसंद, तो वो 55 लोगों का डेटा यहां पर दिया गया, जिसमें से बोला क्या गया है कि हमको ये पता करना है कि भाई साहब इनको दोनों पसंद करने वाले कितने लोग, इसको मैंने x मान लिया। इसकी वैल्यू क्या होगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी 45 माइनस एक्स, इसकी वैल्यू हो जाएगी 50 माइनस एक्स। अब टोटल आपको पता है 55 के बराबर होगा ये सभी, तो 45 minus x plus x plus 50 minus x बराबर, मैं कोई भी सेट थ्योरी नहीं, आपको फॉर्मूला नहीं बता रहा हूं, सीधे सीधे इस पर आप रख दो। जनरल पाथ है कि ये 45 माइनस एक्स होगा, ये 50 माइनस एक्स होगा, बीच वाला जोड़ेंगे, सब मिला के 55 होंगे, और इनको जोड़ लो तो ये चीज कैंसिल हो जाएगी, 50 40 90 95 माइनस एक्स, और यहां हो जाएगा 55, 95 माइनस एक्स की जगह यहां 55 आ जाएगा, यहां एक्स की वैल्यू आप निकाल लोगे 0, यहां आ जाएगा 40, एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 40 लोग ऐसे होंगे जिनको दोनों पसंद होगा।
ठीक है, जिनको दोनों पसंद होगा आप देख लोगे तो यहां 5 आएगा, यहां आपका 10 आएगा और यहां पर 40 होंगे, तो 40 10 50 है ना, और यहां 5 55 लोग आपके टोटल ये बोला गया उनका डेटा है। चलिए आगे आ जाते हैं। ऐसे ही एक समूह में 50 लोग हैं, एक समूह में 50 लोग हैं, हिंदी बोलते हैं 20 लोग, तमिल बोलते हैं 10 लोग, हिंदी और तमिल दोनों बोलते हैं। तो हिंदी या तमिल बोलने वाले लोगों की संख्या कितनी है? हिंदी या तमिल बोलने वाले लोगों की संख्या पूछ रहा है। तो सिंपल सा बात है, ये मैंने एक बार आपको बता दिया है, 50 प्लस 20 माइनस 10 कर दो, ये आपका 50 60 70 माइनस 10 कितना हो जाएगा, 10 60 लोग आएंगे। अब इसको डायग्राम से देखो, यहां पर आपसे क्या कहा गया कि 20 10 लोग दोनों बोलते हैं। यहां पर अगर हम कहें कि हिंदी वाला ये है और तमिल वाला ये है, और तमिल में आपसे कितना बोला गया है, टोटल 20 लोग हैं और हिंदी में आपके 50 हैं, तो 50 में से 10 करोगे तो ये 40 हो जाएगा, और यहां से 20 में से 10 करोगे ये 10 हो जाएगा। तो जब या तो की बात आए, या तो हिंदी या तो तमिल, तो भैया दोनों लेना पड़ेगा, मतलब 40 प्लस 10 प्लस 10 इन सभी को जोड़ दोगे तो इधर का सब्जेक्ट का आ जाएगा 50 10 60। और मैंने डायरेक्ट यही लगा दिया कि भैया ए यू आपका जो भी होगा हिंदी यूनियन तमिल, है ना, यही हमको निकालना था बेसिकली, और कुछ नहीं। 10 नंबर पे आते हैं फटाफट। हाँ, इसको देखो, 40 छात्रों की एक कक्षा में 15 छात्र क्रिकेट खेलते हैं, 15 छात्र टेनिस खेलते हैं, 5 छात्र दोनों खेलते हैं। तो दोनों में से कोई भी खेल नहीं खेलने वालों की छात्रों की संख्या क्या होगी? जो कोई भी खेल नहीं खेल रहा, ये बताओ, जो कोई भी खेल नहीं खेल रहा है उनकी संख्या क्या होगी? अब आप यहां पर देखो, एक क्रिकेट खेलने वाला है और एक आपका कौन है, टेनिस खेलने वाला है। तो क्रिकेट खेलने वाला 15 छात्र हैं, टेनिस खेलने वाले 15 छात्र हैं और 5 छात्र दोनों खेल खेलते हैं, तो यहां आपका 10 हो जाएगा। अब 15 माइनस 5 करोगे तो ये भी 10 हो जाएगा। ठीक, यही तो 40 छात्रों की एक कक्षा में 15 छात्र क्रिकेट खेलते हैं, ठीक है, 15 आपके क्रिकेट खेलते हैं और 15 छात्र टेनिस खेलते हैं, 5 छात्र दोनों खेल खेलते हैं, तो दोनों में से कोई भी खेल ना खेलने वाले छात्रों की संख्या क्या होगी? तो इन सबको पहले ऐड कर लो, 10 10 20 5 25, 25 तो ऐसे हो गए जो खेल खेलते हैं। टोटल 40 दिया है, 40 में से 25 माइनस कर दो 5, और यहां 3 में से 2 जाएगा 1, तो 15 ही ऐसे छात्र होंगे जो कोई खेल नहीं खेलते, क्योंकि ये डेटा आपका टोटल 25 का आ रहा है और हमारे पास टोटल ये है 40, जिसमें से खेलने वाले आपके ये हैं और ना खेलने वाले आपके ये हो जाएंगे। तो ये ध्यान रखिएगा। अगले पे आ जाओ। अब 120 छात्रों की एक कक्षा में आपसे क्या कहा गया है एक कॉलेज में 120 छात्र गणित में नामांकित है, 90 छात्र अंग्रेजी में नामांकित है, 50 छात्र गणित और अंग्रेजी दोनों में है। उन छात्रों की कुल संख्या कितनी है जो कम से कम एक विषय में है? जब कम से कम एक विषय की बात करता है तो आपको क्या क्या ऐड करना होता है? आपको सब ऐड करना पड़ता है। मान लो ये मैथ्स हो गया और ये इंग्लिश हो गई, और यहां पर 120 छात्र हैं, यहां 90 छात्र हैं, दोनों को भाग लेने वाले 50 हैं, तो 7 5 12 मतलब केवल 70 लोग, 120 माइनस 50 करोगे, अंग्रेज मैथ में नामांकित करेंगे और इंग्लिश में आप 90 माइनस 50 कर दो तो 90 माइनस 50 मतलब 40 लोग केवल अंग्रेजी में होंगे। तो भैया कम से कम की बात किया तो मैंने पहले भी बताया, सबको जोड़ लो, 70 प्लस 50 प्लस 40, 7 5 12, 120 और 40 160, 160 लोगों का नामांकन होगा। यहां पर ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। अगले पे आते हैं। अब यहां तीन सेट वाले क्वेश्चंस हैं। तीन सेट वाले क्वेश्चंस कैसे होते हैं ध्यान दो। जैसे बोला 140 छात्रों की एक कक्षा सर्वेक्षण में यह पाया गया कि 60 छात्रों को वीडियो गेम खेलना पसंद है, 70 छात्रों को इंडोर गेम खेलना पसंद है, यह क्वेश्चन आया हुआ था। 75 छात्रों को आउटडोर गेम खेलना पसंद है। इसके अलावा 30 छात्रों को इंडोर आउटडोर गेम पसंद है, 18 को तीन चीजें हैं इसमें, इंडोर, आउटडोर और वीडियो गेम। तो तीन आपको सर्किल इसके बनाने हैं। क्या बनाने हैं? तीन सर्किल आपको अलग अलग क्या करने हैं, बनाने हैं, ये ध्यान रखना। इसमें आपको डेटा फीड करना है तीनों, क्योंकि तीनों की सबसे पहले आपको वो फीड करना होता है जो तीनों गेम खेलने वाले दिए रहते हैं, वो फिट कर दिए तो काम आसान हो जाता है। तो तीनों गेम खेलने वाले 8 छात्र है ना, तो तीनों का इंटरसेक्शन यहां पर होगा, यहां 8 रख दो। अब हम कहते हैं कि ये वीडियो गेम है, ये इंडोर गेम है और ये आउटडोर गेम है, ठीक है। वीडियो गेम के छात्रों की संख्या कितनी है? 60 है। इंडोर गेम की छात्रों की संख्या 70 है और आउटडोर की 75। अब आपसे कहूं मैं यहां पर ध्यान देना, अब आपसे कहते हैं कि यहां पर 42 छात्र वीडियो गेम और इंडोर गेम दोनों खेलते हैं। 42 वीडियो गेम और इंडोर गेम, वीडियो गेम और इंडोर गेम 42 खेलते हैं। तो 42 खेलने वाला ये पूरा होगा ना, जिसमें से 8 ऑलरेडी है, तो 8 ऑलरेडी है तो 42 माइनस 8 कितना हो जाएगा? 42 माइनस 8, ये टोटल ये 42 का बनेगा, जिसमें से आप 8 माइनस कर दोगे तो 34 होगा, 8 4 12, ठीक है, तो 34 आपका ये क्या होगा, 34 संख्या यहां पर होंगे, जिसको हम बस ये कह सकते हैं केवल वीडियो गेम और इंडोर वाले, ये दोनों मिला दोगे तो 40 हो जाएगा, दोनों 42 हो जाएगा, है ना, 8 4 12, 3 1 4, 42 हो जाएगा दोनों इंडोर और वीडियो गेम खेलने वाले। इसी तरह 18 छात्र वीडियो गेम और आउटडोर गेम खेलते हैं, 18 छात्र वीडियो गेम और आउटडोर, तो वीडियो गेम और आउटडोर 18 खेलते हैं, तो 8 ऑलरेडी है यहां पर, तो 10 और होगा तभी 18 होगा, ये पूरा पोर्शन 18 होगा। इसी हिसाब से आपसे कहा गया कि 30 छात्र इंडोर और आउटडोर गेम खेलते हैं, इंडोर और आउटडोर में 30 छात्र होंगे, मतलब ये पूरा ये वाला पोर्शन जो बनेगा इसका ये और ये, यही दोनों का इंटरसेक्शन है, तो 30 होगा, तो 8 ऑलरेडी है, तो यहां पर 22 होगा, तो 22 8 30 हो जाएगा। इतना फिल कर लिए। अब आपसे अगर कहे इसी में कई प्रकार से क्वेश्चन पूछ सकता है, मैं सब कुछ यहीं क्लियर कर दूंगा आपसे। जैसे अगर बाहे आपसे कि केवल इंडोर गेम खेलने वाला ये वाला पोर्शन होगा, ये पोर्शन आपका क्या कहलाएगा, केवल इंडोर गेम खेलने वाला। ये जो होगा पोर्शन वो केवल आउटडोर गेम खेलने वाला, ये जो पोर्शन होगा वो केवल वीडियो गेम खेलने वाला होगा। तो 60 में से अगर ध्यान दो, वैसे आपका जो क्वेश्चन पूछा वो आसानी से हो जाएगा, लेकिन हम पूरा ओवरऑल बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ऐसा प्रश्न आ जाए, इनमें से कहीं भी आ जाए तो आप कैसे करना है। अब जैसे यहां पर आपसे पूछा था करके उन छात्रों की संख्या ज्ञात करें जो केवल आउटडोर गेम खेलते हैं, मतलब आपको बस ये वाला पोर्शन पता करना है। आपको 75 पता है ना, ये 10 प्लस 8 22 और 8 30, 30 10 40, मतलब इनको आप जोड़ लो और पूरे 75 में से लाल की सर्किल जो है 75 की है, उसमें से ये आपके संख्या घटा दो, मतलब 75 माइनस 10 प्लस 8 प्लस 22, तो ये कितना आ जाएगा, 22 8 30 10 40, 75 माइनस 40 कर दो, 5 3 35। ये आपके एग्जाम में आया था, इसका आंसर 35 हो जाएगा। सपोज करो इसी में आपसे पूछ देता कि केवल इंडोर गेम खेलने वाले कितने हैं, तो इंडोर गेम खेलने वाले 70 माइनस 22 8 30 30 30 60 था ना, 64 माइनस करोगे तो यहां से 10 में से 4 जाएगा 6, और यहां आपका सीधे कितना बचेगा, 6 बचेगा, केवल इंडोर गेम खेलने वाले। इसी प्रकार से अगर आपसे सिर्फ ये पूछे कि केवल आपके क्या वीडियो गेम खेलने वाले, तो यहां पर 10 42 10 52 है ना, 52 मतलब 60 में से, तो यहां आ जाएगा 8, ठीक है, ये 8 आपके यहां पर केवल 8 बनेंगे जो वीडियो गेम। और आपसे क्वेश्चन पूछता कि केवल एक